तो कि आज गालबन मेरे हाल से स्वंधियार का बर्थ रिये था, वो नहीं आ सका और एक और हमारे भाईयां वो नहीं अभी तकाए है, एनिवेज, तो स्टार्ट करते हैं जी, एक क्वेस्चन लिखता हूं, आप लोगों ने इस क्वेस्चन का आंसर करना है, आप अपने माइ X को अन्यूट रखे, 8 divided by 2 multiplied by 2 plus 2, इस क्वेस्चन का आंसर ने काना, जी, आपके पास कॉपी पैंसल होती है ने सबके पास, जी, सर्वार है, आप नदर है, इसका आंसर निकाने, आज एक लाश हम थोड़ी करेंगे, ओके आपका आंसर आया 16, इसके लावा भी को पुछाशन सिक्स्टीन, सर्षिक्स्टीन ही, आच्चे, एवैस साथ, अवैस सब क्या आंसर आ रहा आपका, वन, सर्थ, आवैस साथ क सभा के मताफिक शीजा जैनिफर क्या कहती है सिजा के मताफिक क्या थि exemption जैसेक मुताबिक शेजी नियु और खुश्षवक्त के मताफिक प्याई सिक्स्टीन से सिक्स्टीन अच्छा आज का लेक्चर ना मैं आप समझे लिए कि दो लेक्चर अपको कठे करवांगा आज आज का लेक्चर हमारा लेंथी हो जाएगा को प्रॉब्लम तो नहीं है ना यहीं साड़े दस से बारां बारे तक हम चले जाएंगे लेकिन आज हमने प्रैक्टिस काफी करनी है चीजों की ठीक है ठीक है तो मैं यह चाहरा था कि ना मैं आपको जड़ा आज एक्ट्रा टाइम दू थोड़ा सा क्योंके कल कॉलिज से ओफ है तो इस दिया आज बैठके ना काम करते है डिटेवल में अब यह जो है जो अवैस भाई ने वन कहा वो इस बुनियाद पर कह दिया कि अगर आप लोग इसको सॉल्व करें दूसरे दरीके से आपने किस तरह सॉल्व किया आपने पहले ब्रैक्ट सॉल्व कियोगी तो यह आ गया 8 divided by 2 multiply by 4 तो 8 divided by 2 multiply by 4 is equal to 8 the answer is 1. और जो हमारे दूसरे हैं लोग जिन्होंने दोस्तों ने किया उन्होंने इस तरह किया होगा कि 8 divided by 2 multiply by 4 फिर उन्होंने किया होगा 8 divided by 2 4 multiply by 4 that is equal to 16. तो अब यह question rise हो गया है कि होगा किया बात फॉलों कर रहे हैं अब इन दोनों possibilities में से यहां पर कुछ रूल्स अपलाए होते हैं उसमें आपके पाद दो रूल्स हैं जिसमें आता है बॉर्ड मैस एंड पैमडार्स ठीक है अब मैं यह दोनों रूल्स आपको थोड़ा साइलाबोरेट कर देता हूँ B O D M A S Board duy प्रीक पैमडार्स बॉर्ड मैस बॉर्ड मैस रूल्स जो है उसके मताबिक सबसे पहले आप लोग सॉल्ब करेंगे brackets को अगर ये bracket है तो छोटी उसके बाद ये bracket है तो उसके बढ़ि और ये bracket है तो सबसे बढ़़ उसके बाद आता है order order means किसी चीज़ की power किया है उसके बाद आता है divian जो चीज़ने divided हो रही हुआ है फिर आता है multiplication फिर आता है addition और last में आता है जी subtraction तो हम इस board mass rule के मताबिक इसको solve करने की कोशिश करते हैं हमने सबसे पहले bracket इसमें को नजर आ रही है हमें yes हमने सबसे पहले क्या solve की दोनों में bracket solve फिर क्या solve किया हमने order order था है नहीं तर पावर थी नहीं आपके पास फिर आगर डिवियन तो अगर हम डिवियन को solve करें तो कौन सा method आता है four multiply by four इक हो गया यह बात फॉलो किया आप लोगों ने इसे उसके बाद क्या आता है multiplication तो आपने multiply कर लिए यह था board mass अब जलते हैं दूसरे रूल की तरफ एंड़ सेकंड रूल इस पैमडाज रूल उसके बाद exponents जो power में होती है फिर multiplication फिर आजाता है divion फिर आजाता है addition और फिर आजाता है subtraction अगर हम पैमडाज को follow करें तो पैमडाज के मताबिक इसका जो answer आएगा वो क्या आना चाहिए यह जी अभी देख लेते हैं पैमडाज के मताबिक को सबसे पहले parenthesis brackets है हमने solve team power नहीं है उसके बाद क्या करना चाहिए हमें इसको हमने multiply किया तो 8 आगया फिर divide किया तो पैमडाज और बॉक्स में बॉर्ड मैस लोग कहते हैं कि दोनों रूल different है यहां division पहले हो रही है multiplication बाद में हो रही है यहां multiplication पहले हो रही है और division बाद में हो रही है ऐसे हैं तो बॉर्ड मैस चुरूल है यह इस्तमाल होता है ज्यादा तर आपका UK में एशिया में पैमडाज यूज होता है United States में यूएस फ़गरा में अब क्क्वेशन फिर वह यह आ गया कि मैं क्क्वेशन UK में सौल करूंगा तो और अंसर होगा और उसको यूएस वाला चेक करेगा तो गल्द कर देगा देपॉइंट इस नो बोर्ड मैंस और पैमडाज के एक ही रूल है सिरफ पैमडाज में आपने अपलाए करना होता है लेफ्ट तू राइट यानि आपने लेफ्ट तू राइट जाना है अगर लेफ्ट तू राइट पहले मुटिप्लिकेशन आजे तो आप पहले पैमडाज रूल में आपने लेफ्ट तू राइट को फॉलो करना होता है जैसे यहां पर अगर मैंने अपलाए किया था इस पे पैमडाज तो पैमडाज के अकॉर्डिंग मुझे पहले मुल्टिप्लाइ नहीं करना पैमडाज रूल की शर्त एक ये भी है कि लेफ्ट और राइट चलें पहले डिवाइड आ रहा तो आप डिवाइड करतें तो यहां फॉर आएगा अगर डिवियन पहले आगए तो डिवाइड पहले करतें अगर मुल्टिप्लाइ पहले आगए तो मुल्टिप्लाइ पहले करतें तो आंसर इसका भी जो होगा वो 16 ही आएगा बात फॉलो किया आप लोगों ने इसलिए आपने कि बॉर्ड मैस और पैमडाज यह दोनों तरफ से अप्लाए करें ओके लेट्स मूफ तूवर्ड सम प्रैक्टिकल एक्सेंपल मैं आपके सामने एक क्वेशन लिखूँगा जी-जी यह बॉर्ड मैस का फिर कोई रूल नहीं मिनके अगर इसको को लेफ बॉर्ड मैस और तो कर दोनुके से कि भाखा करना है ठीक है ऐस काया ऊठेक्तू को multiply by 7 plus 3 square of 10 divided by 5 minus 6 divided by 2 multiply by 3 13 minus 8 जी कौन कौन गपराया सबसे पहले तो यह बताएंगे नहीं सब्सक्राइब नहीं है तो फिर हम गपराने से इसको दरा एक मिंट देता हूं को हल कर किसका अंसर तो निकाले सब लोग जरा हल करें इसको जलेगी सॉल्वें सॉल्वें जस्ट्राइब इसको सबसे पहले ना बॉर्ड इसको बॉर्ड मैंस सॉल्वें चले किसको बॉर्ड मैंस सॉल्वें पहले लोगा तो युर्ड मैंस सॉल्वें जसको जसको देता हूं झाल झाल कि निकला किसी का अंसर बोर्ड मैस के जरीगे अले जी दमागों पर जोड डाले शाब आश जी क्या अंसर आ रहा है 45 इसका सभा का अंसर है 35 जी 45 सभा के मताबिक आंसर आ रहा है जी 45 जी बाकियों के मताबिक क्या रहा है शाबाश अवैस भाई के मताबिक क्या रहा है जी ऑफिछा के मताबिक क्या थोड़ा से कंफ्यूस तो नहीं आप ने काम इता इस अदो आप इस पिछार आप अवैस तो इस तरह कंफ्यूस तो नहीं नहीं काल को डीएस भी किसी के चिकर पोले करना पड़ जाता यार अजिए तो नहीं आप कि दी एस पी आवैस भाई अपका पोलीज का शोक है जी तर चैलेंग बहुत अच्छा होगे फिर तो डीस पी साथ ना यह पी तो नहीं तो नहीं बनेगा यह स्पी बनेगा यह से तो पहले डीस पी आते थे ना डीस पी और एस पी में यही हैं लेकिन अब यह तो फिर बहुत है अब पर आप के चास्ट आपको मुबारिक हो बाई की तो हम दूसरी देखे आप के बाई को तो हम फून नहीं आप कर सकते हैं मुझे उक्म गया करें आप अच्छा माशाला आप इंस्पेक्टर है मैं जी सर अपना कोई पुलीस को ट्रेनिंग दे रहा हूं चुकी रहे कि आया हूं अपना डीजी बात है चले जिस दिन में डीजी हान गया तो उदर बाइक वालों ने पकड़ा तो आप लहूर में है तो सारा हुकम करें मैं लहूर में हूपी जी एक डेट साल से माशाला माशाला चले ये भी अच्छा है जरूर आप से मुलाका दो जो किस दिन करते हैं चले जी अच्छा जी फात्मा रुबाब ये खुश्बक्स सर्वर और बाकी जो हमारे दोस्त हैं सारे ये भी परेशान है चले जी अब इसको अपलाय करते हैं जी बोर्ड मैस के जरीए सबसे पहले बोर्ड मैस करते हैं इसके उपर अच्छा ज़ाता हूं कि मैं चाहता हूं कि क्लास के इंदर ज़रा एक अच्छा मौल क्रियेटर है आप लोग पढ़ते हुए कंफ्यूज ना हो जरा इंजाइश करें बोर्ड मैस में सबसे पहले तो आप इसको हल करेंगे इसारी एक्वेशन चोड़ें और मुल्टिप्लाइब सेवन प्लस थ्री स्केयर ऑफ टैन डिवाइड बाइफ फाइव माइनस सिक्स डिवाइड बाइट बाइट थर्टीन माइनस एट कितना आ गया मिन प्रेक्ट सॉल्फ कर लेगा तो हम गलती करते ब्रैक्ट लगा यह गल्ती आपने लिकर ठीक है आपने इसके दर्विआंस साइन डाल देना इसका मल्टिप्लिकेशन का ठीक हो गया जी अब दूसरी बात आती है order यानि power power वाले दर को नजर आ रहा है आपको तो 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 का मतलब है nine of का मतलब है multiply three square of ten का मतलब है three square nine multiply by ten 90 है ठीक हो गया जी तो four multiply by seven plus nine multiply by ten divided by five minus six divided by two multiply by five ठीक हो गया अब आप जरह इस पर प्लाइब कर दे रूल बोर्ड मैस में क्यूंके डिवियन चल रही है हम जरा पहले इसको डिवियन के साब से कर लेते हैं उसके बाद देखते हैं कि multiplication कैसे कर देखें जी यह portion आपका जिसको भी मां highlight करूंगा यह वाला एक यह portion divided हो रहा आपके पास है और एक यह portion divided हो रहा है दोनों को डिवाइट करें जरा 10 divided by 5 2 6 divided by 2 3 और remaining portion मैं वैसे ही लिखते तो 4 multiply by 7 plus 9 multiply by 2 minus 3 multiply by 5 अब डिवियन वाले हतम हो गे इसके अंदर से अब multiplication वाले देखे कौन कौन से जी 4 into 7 9 into 2 3 into 5 यह आरा ना मरे पास तो 4 7s are 28 9 2s are 18 minus 15 46 minus 15 that should be equal to 31 तो सबा जो है वो 45 पे थी जी बात ने अब इसी के उपर जैसे आपने बॉर्ड मैंस अप्लाई किया ना ऐसे ही आपने पैमडाज अप्लाई कर लाए इसी के उपर पैमडाज अप्लाई करते हैं चले तो यह आप लोगों ने लिख लिया इसको मिटा दूं कि सब्सक्राइब करते हैं अगर किसी ने लेना करते हैं तो अब हम इसी को कि पैमडाज की मदद से वाल करने की खोशच गले है अब हम इस ए पैमडाज अब एमडास की मिद्धे से स्वाल करें तो सबसे पहले प्रांथिस मीन्स प्लैकट्स तो इसको स्वाल कर लेंगे यह आजेगा उसी तरह से आपके पास पाइव और स्वाइव और स्वाइव प्लैकट्स नहीं लगानी जैसे मैंने भी आपके प्लताया था बाकी यह आगया 2 divided by 6 divided by 2 5 minus 6 divided by 3 square of 10 plus G वोई equation आगे अब इसको फिर अप्लाय करें ब्रैकट गे वाली है हमारे पास तो 9 multiplied by 10, 4 multiplied by 7 plus 9 multiplied by 10 divided by 5 minus 6 divided by 2 multiplied by 5 अब अगर linearly मैं अप्लाय करूँ अगर मैं आप इसको linear इसके उपर अप्रोच अप्लाय करूँ न तो क्या बनेगा ठीक है मैंने कहा था पैम डाज में आपने चलना है फ्रॉम लैफ और राइट लैफ चलते जाएं अप इस पर अप्लाय करके देखें कि हमारा अंसर वही आता है तो सबसे पहले हम किस पर अप्लाय करेंगे यह आ रहे हैं सबसे पहले मिल्टिप्लिकेशन का 4 728 प्लस इसमें आ रहे हैं 9 इंटो 10 9 इंटो 10 90 डिवाइड़ बाइ 5 माइनस को छोड़ दिया यह 3 6 divided by 2 is equal to 3 multiply by 5 जी यह बास समझाइए आपको है हमने लीनियर ली उसके उपर अप्लाय करती है डायरेक्ट सीदा सीदा हमने जो देखा जो पहले आ रहा था मिल्टिप्लाय करती है यहां पे मिल्टिप्लाय पहले आ रहा था इसको मिल्टिप्लाय करती है डिवाइड को 28 प्लस इतना आजे गई है 18 माइनस 3 multiply by 5 तो क्यांसरों थीन आए गाए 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 गल्त करते हैं ने थीक जा रहे हैं ने थीक है ठीक है ठीक है ट्वंटी एट प्लस 18 कितना हो गया जी 46 क्या अंसर आया था थार्टी वाइन और उसमें क्या आ रहा था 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 थार्टी वांटी तो समझाईए आपको पैमडाज और बॉर्ड मैस एक्चुली एक ही तरह के रूल है सिर्फ इसमें थोड़ा सा आप याद रखे ब्रैकेट पावर डिवियन मुल्टिकेशन इडिश पैमडाज अप्लाए करता हूँ जब मैंने कभी करना हो स्वाल कि इसमें लेफ्ट और राइट पे आप कर देते हैं आप डिवियन मुल्टिकेशन में कंफ्यूज ही नहीं होते हैं चले एक और एक्जैंपल करें इसकी एक और एक्जैंपल करते हैं और मेरे खाल से उस एक् ओके तो अब हम लोग ठीक है ना मैं इसके प्रैक्टिस क्वेस्चन आपको दूंगा आप वैसे भी इसको लिटरेचर में इधर उदर से जहां से आपका दिल करें ये क्वेस्चन ने और दोनों रूल्स अप्लाए करके देखें ठीक है ना आपके आंसर इन्शाला तलान द फाय मल्टिप्लाइब एस सेवनग कि प्लास सिक्स अया जान है है कि दुश्च अिसको दिवाय कर दें थी के साथ रैnderमी मैंनस करतें इ dalam pulse буश्च的 8 के साथ और मुल्टिप्लाः करतें है ओ फोर के सब improper चलेज्ड इसको सोलूशन तो चले इसको स्केर कर ले जरा थोड़ा कन्फ्यूज कर ले ना और हाँ ठीक अब जरा इसको सॉल्ट करें दोनों तरीकों से सॉल्ट करें और देखें आपके आंसर आ रहे हैं अब आप इसे करें मैं जर एक मिन पानी प्यों आप करें इसको कि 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 स्प्टें जरा आंसर आया कि इसको सर्फिफ्टीन आंसर यह यह सबका फिफटीन आ रहे हैं जी सर्फिफ्टीन आ रहे सावर्दस्ट जी वैस भाई का क्या रहा है जी तर मेरा फाइव है यह तर फटीन आ रहा है इसका दुबारा करते हैं कोई नहीं दुबारा से लीनियर अप्लाय करें आपका मैथमेटिकल बैग्रोंड रहा है या आपने वह पड़ा वह बाइब देखा ना कोई बाद जी जैनिफर का क्या रहा है जी सीधा जैनिफ्टीन ओके ग्रेट और फात्मा रुबाब का क्या अंसर आ रहा है मरुबाब हमारी तरह कि हम भी ऐसी करते हैं क्लास में मिटिंग आन करते हैं और उसके बाद जी खुश्बख्त सर्वर अब भी तक सौल कर रहे हैं माशाला और यह जी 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 मैंने क्लास लेट जाइन की है आपकी क्लास चल रही होती है कोई जी सर्थ आयत आपको इंग्लिश की आपकी क्लास कितने में के बाइंड आप ओती है ना आपकी वज़े जड़ेंगे तो आपके लिए बीचे वहां पर लेट हो जाते हैं चाहने चुने च्राइब यह चैने चरेंगें इसको चैने जी तो बोर्ड मैस रूल के मताबिक फिफ्टीन आ गया जी जिस दिन आवे वैस बहीं कहा देंगे आ गया उस्तिन अब करेंगे क्लियर आगया सर आगया जबर्दस ले जी हमारी होगी है अपने पर्चा कर रहा था आप हमारी रिकवरी आगी है ओके इसके बाद जी हमारे पास यह दो रूल अब आप इसको कर लेंगे ना अपलाए अपने तरीके से मुख्तिव जगों पर मैं आपको इंशाला तरह इसकी स्वार्ड बेजूंगा तो सारे बैन भायों ने जर अच्छे तरीके से करने नहीं है ताके आप लोगों के लिए यह शूना क्रियेट करें इंशाला तो यह छोटा सा रूल था लेकिन इंपॉर्टेंट रूल है और इसके लिए बड़ी से थोड़ा सा लंबा हो जाए लेकिन उसके इंदर फाइदा हमारा ही है इंशाला तो मैं कोड्रेटिक करेंगे बाकी नहीं करेंगे लिए हम बाकी भी करेंगे हम क्वाड्रेटिक तक जाएंगे यानि सिंपल एक्वेशन से स्टार्ट करके डिग्री ओफ पॉलिनोमियल अच्छा जी अब चलते हैं जी हम लोग लिनियर एक्वेशन की तरफ तो लिनियर एक्वेशन है क्या चीज़ सबसे पहले देखें जब कभी आप लोग कोई एक्वेशन को सॉल्व कर रहे होते हैं तो आपके पास उसके अंदर एक वैरियेबल आ जाता है ग्रीवल कि वैल्यॉयूयूयूय जो है वो चेंज करती है अकवन् дорविशन अक्वरी एक्वाड़िंट को ग्रावका último दा अदर वैलियूजकि जैसे मंसटों तू एक्वाइक्स इस इक्वल्त वाइं तो वाइस तो पाल इस इक्वल टू वाइस इक्वल्टों और वाइस equal to 6 up to 100, जैसे जैसे आप X की value 1 put करेंगे, X की value 2 put करेंगे, X की value 3 put करेंगे, तो हमें actually एक variable दिया गया होता है, जिसकी value निए Y क्या है, एक variable है, जिसकी value X variable के change होने से change हो रही है, इस तरह की equations जो हमारे पास आजाती है, algebraic equations, इनको linear equations के नाम से भी donate कर दिया जाता है, और इसको side members भी कह दें, इसमें आप लोग equal का sign डालते हैं, दो members के दर्मियान में, जैसे मैं अगर कहूं कि आपके पास X है, तो X की power अगर N हो, X की power कोई भी N हो, तो हम कहेंगे degree of polynomial, N, यहाँ पर N आ रहा है न, आपके पास यह वाला, तो इसको आप लोग कहेंगे degree of polynomial N, और इसको आप लोग कहेंगे degree of polynomial N, जीरो, शापाश, अगर मैं कहूं यह है, X raised to power 1, इसको कहेंगे, 1, degree of polynomial 1, अगर हम कहें X 2, तो इसको कहेंगे, degree of polynomial 2, जब आपके पास कभी X square की form आए, ऐसी equation को कहा जाता है, degree of polynomial 2, या दूसरे लफजों में कहें, तो इस equation को कहा जाएगा, quadratic equation, लिकिन quadratic equation की एक शर्त होती है, मसाल के तोर पे मैं कहूं, X square minus 4 is equal to 0, क्या यह quadratic equation है? यह सारी, इसमें X का factor नहीं है, BX थे होता है, standard form नहीं है, आजी, यह quadratic नहीं है, it's a linear equation, of degree of polynomial 2, लेकिन अगर मैं ऐसे लिखतू, X square plus 2X plus 4 is equal to 0, अब यह कौन सी equation है? quadratic equation है, यह quadratic क्यों है? quadratic के लिए शर्त है, AX square plus BX1 plus CX0, 0, 1, 2, जब ऐसी situation होगी, इसको कहा जाएगा, quadratic equation, तो आप कहेंगे, सर यह क्या है, X की power 0 क्या है, किसी भी चीज़ की power 0 हो जाए, 1, एक ना अमेरिका में, यह वाकिया बड़ा मुशूर है, एक अमेरिकन था, तो उसका आखरे टाइम था, तो कुछ रिष्टेदारों ने उससे साइन करवाए, यह आप यह समझ लें, कि 1930s की बात है यह, तो उसके bank account में, कुछ 4,00,000 डॉलर पड़ा हुआ था, 4,00,000 डॉलर एक बहुत बड़े अमाउंट है, उस टाइम के लिए आसे, आज हमारे पास हो, तो अन्हीं डाल दे हम लोग, यह तो उसके टी बात है, 1930 की, उसके तो रोटी भी एक रुपी की जार आती थी, तो 1930s में, उसको कहा गया, कि तुम साइन करो, जब उसने साइन किये, यह उसने अमाउंट लिखी और उसने साइन किये, तो उसने इसके उपर यहां ऐसे छोटा सा एक जीरो लगा दिया, तो जब यह कैश होने के लिए गया, तो इस एक्चुली तपावर, तो आंसर क्या आगया? वह फॉर एपीज में ले होगे, उनको वन डॉलर मिला, वो कहें, चार लाग डॉलर है, वो कहें, जी उसने उपर जीरो लगाया, इसका मतलब वन डॉलर है, तो वो मैथमेटिशन होगा कोई, तो यह एक छोटी सी सिचुएशन याद रखिएगा, यह वाके इसले सुनाया है कि आपको याद रहे कि किसी चीज की पावर जीरो हो जाए, किसी भी चीज की, जो मर्दी पावर है, तो यहाँ पर एक्षिली 4x0 है, ठीक है, यहाँ पर भी 4x0 है, लेकिन यहाँ x1 नहीं है, ठीक है, तो one by one हम इसको solve करते हैं, शुरू करते हैं, और आप लोग जो हैं, उस equation को फिर one by one देखते चुलेगे, तो यहाँ से कुछ example, मैं simplest example से start कर वाऊंगा, इंशाला ताला, और फिर हम इसकी hard examples कोशिश करेंगे कि चलते गए, अच्छा मिटिंग एंड होने के ना, तो तीन चार मिंट का गैप आया करेगा, क्योंकि ना, वो आपकी जब मिटिंग में रिकॉर्डिंग पर लगाता हूँ ना, तो मिटिंग फिर रिकॉर्ड होती है, पुछ टाइम के लिए दो चार मिंट ले जाती है, तो अगर उस टाइम पर मैं दुबारा मिटिंग करूँ तो पुरानी रिकॉर्डिंग जाया होने का खत्रा होता है, वो इस वजाए से ना, दो चार मिंट का दरा गया पाएगा, ओके, लेट स्टार्ट विएजिए एक्स माइनस फोर इस इक्वल टू सिक्स्टीन, Quescion को solve कर लें, क्या करेंगे今? %266620, अगर आप solve करताे हैं अगह एदर minus हो गाएदर आप्लस हो जाएगा, एक्स वाली side की जो value है आपने इस side में x को free करना है, अब x को free करने का तरीका गया है, कि इसके साथ आप create कर दें, एडिंटिव आइडेंटिटी जी एडेंटिटी किया होती है जी जीरो और मल्कुक्तीड लींडिंटी ऑडिंटीटी जीरो है और अब की जीरो का मित्ना फिली जीरो अब हम्यजीर की क्या जरूत सब्सक्राइब करेंगे तो उसकी वैलिए पर कोई फार्ट नी पड़ेगा इसी तरह मल्टीपिलिकेटिफ वन है अगर वन से करेंगे तब दू कोई वैलिव में यह लिखता हूं लेट सब्सक्राइब करता है एक्स इस इक्वल तो ट्वन्टी मैं कहा दूँ एक्स प्लस जीरो इस इक्वल तो ट्वन्टी इसका क्या मतलब मुझे जिरो क्यों लिखना पड़ता है किसी जगापर अई आइडेंटिटी आइडेंटिटी का एक्वल मतलब किया है अगैगाव के सब्सक्राइब कर दो कर दो कि अदैने का मतलब है नो चेंच नंग एगर हम किस के सब्सक्राइब ने यह जीरो क्यों लिखा हमने एक्वेशं नियुट बनाने के लिए ऐसा नहीं है यह निखे ना लिखें वो लीनेरी रहेगे अब यह बड़ा इंपोर्टन्ट क्वेस्चन है और ना यह एक्चुरी क्वेस्चन में क्लियर कोई नहीं करवाता देखें जीरो का मतलब है यहां पर कोई वैल्यू थी जो आपस में एड हुई और उ 20 इसका मतलब है एक्स इग्जेक्टली 20 है यानि एक्स स्टार्ट ही 20 से होगा है लेकिन अगर मैं लिखो ना एक्स प्लस जीरो इस इक्वल टू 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 इंज यहां पर कोई एक ऐसी वैल्यू थी जो आपस में एड होने के बाद आंसर क्या रहा है जीरो इ इसकी मिशाल देता हूं ठीक है ना ये तरह तोज्जो से देखने आप लोगों लो एक्स माइनस फूर अगर मैं यहां प्लस फूर कर दू इक्वल की एक साइड पर तो दूसरी साइड पर भी क्या करना पड़ेगा तो मैंने क्या कहा X-4 प्लस 4 इस इक्वल टू 0 0 is equal to 12 तो इसका मत्बब इस जीरो किसको रिप्रिजेंट कर रहा है X is actually not equal to X is actually not directly equal to 20 X is equal to 20 when we will add additive identity this additive identity is actually representing some equation when we added that equation the answer was 0 therefore when we are adding 0 into X ठीक है न यहां पर जो भी था तो वो equal की एक साइड पर फरक आएगा तो दूसरी साइड पर फरक आएगा यह identity का concept समझाया आप लोगों को अच्छा यहां से न सबा से मेरे question है सबाग है क्लाहा जी सबाग को वाज आ रही है हम पढ़ाते हुए ना बच्चे हमसे पूछते हैं इससण लिक्रों न 오늘도 आ बो जो मॉझोड है न्र समझाया अधैंगे करते है अब आम को वहितने लोग ज्जावें गृत में मौनो को पता होना जी कि अधैर नियूक्राउस में मौजूड होते हैं और नियूक्लियस में मौझूड होत प्सकी अधर एक electron होता है, इसके अंदर ही एक proton होता है, यह N00 लिखने का मत्तब किया है, इसको neutrino कहते हैं, यह क्यों लिखते हैं हम साथ, इसकी तो value 00 है, तो हमें लिखने का क्या फाइदा होता है, यह Neutrino यह एक identity है, किसकी identity है, यह electron जिसको आप बीटा पार्टिकल कहते हैं, यह electron जो नहीं है, यह electron जो नहीं है जो आपके से न्यूक्लियुत्रों से निकला करना है। इसलिए की हम एंड पर इंड गाते हैं कि यह फ्रोटौन न्यू ट्रोण में से निकले मखशनें जिए पर उस्टोड़न गोड़न नहीं हैं यह इल्एक्राइब हुदक्रोय हे वह मख कोवेगयों कि आपने और झőट